फ्रेंड्स, आज हम गोदरेज का और वेनिला का दो केक बनाएँगे और वो भी vanilla cake दो केजी का और chocolate cake दो केजी का। तो इस वीडियो में आपको मैं दो केजी के लिए दोनों फ्लेवर में कैसे बनाना है वो दिखाऊँगी। तो मैंने यहाँ गोदरेज का premix लिया है। तो फ्रेंड्स, दो ये पाँच पाँच के जी के पैकेट्स है, ये पाँच के जी का गोदरेज का है और पाँच के जी का चॉकलेट का। तो अब मैं पहले वेनिला का दिखा रही हूँ। तो 240 ml के कप से मैं ले रही हूँ यहाँ दो kg केक बनाने के लिए। फोर कप मैंने लिया है premix और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इस तरीके से मिक्स करना है। बस फ्रेंड्स, premix में जो होता है, क्योंकि ये रेडीमेड premix होता है, इसमें आपको ओनली पानी और एक चम्मच ऑयल डाल के बनाना है। बस इसमें और भी आपको कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें पानी और ऑयल इतना ही जाता है और जिस भी फ्लेवर का आप बना रहे हो उस फ्लेवर का आपको इसमें इसेंस ऐड करना है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे तरीके से एकदम क्रीमी टेक्सचर में आए वो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। पानी ज़्यादा और कम नहीं होना चाहिए, मीडियम में होना चाहिए। इस तरीके से मैंने बैटर बना दिया है। अब मैं यहाँ फोर ड्रॉप स्ट्रॉबेरी इसेंस के डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, जो भी आपको फ्लेवर बनाना है वो फ्लेवर इसमें ऐड करना है आपको। आइस केक जो फ्लेवर का बनाना है वो फ्लेवर को आप इसमें ऐड करना है। तो एक चम्मच जितना मैंने ऑयल ऐड किया है और इस तरीके से पूरा बैटर बना लिया है। तो फ्रेंड्स, अब मैंने लिया है यहाँ बारह inch ka tin टू के जी के लिए। तो फ्रेंड्स, पास बटर पेपर है तो बटर पेपर लगाइए, नहीं तो ऐसे ही आप ऑयल लगा के जो बैटर है वो सारा कुछ इसमें डाल सकते। तो सारा बैटर जो है वो मैंने इस तरीके से डाल लिया है और इक्वल कर लेना है। फ्रेंड्स, मैं अभी भी बोल रही हूँ, ये आइस केक के लिए मैं बनाने वाली हूँ स्ट्रॉबेरी केक और इसकी रेसिपी चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है, जाके ज़रूर देखिएगा। और मैंने लिया है पतीला और पतीले में इस तरीके से बेक होने के लिए रख दिया है फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए। फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद हमारा देख सकते हो ये cake sponge बन के रेडी है और इसी से मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का आइस केक बनाया है। आप जाके चैनल पे ज़रूर देखिएगा और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहले नंबर पे दे दूंगी फ्रेंड्स। और देखिए कितना स्पंजी बना है, vanilla premix से मैंने ये इस तरीके से दो केजी का केक बना दिया है। तो अब मैं इसे आपको कट करके दिखाऊंगी ये कितना स्पंजी और फ्लफी बना है और बिल्कुल भी चिपचिपाहट नहीं बना फ्रेंड्स। और chocolate cake sponge भी मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि दो केजी का कैसे बनाना है। तो सबको ये डाउट होता है कि दो केजी के केक्स हम कैसे बनाएं, तो इस तरीके से आप बना सकते हो। तो इसीलिए मैंने शेयर किया है। तो धागे से मैंने कट किया है, पहले चाकू से कट लगाया, इससे sponge अच्छे से कट होता है। ये मेरा ट्रिक और टिप्स है फ्रेंड्स, क्योंकि ये मैं यूज़ करती हूँ। तो इस तरीके से तीनों लेयर्स में मैंने इसे कट कर लिया।
यहाँ बनाएँगे टू के का chocolate cake. तो यहाँ मैंने chocolate cake का premix लिया है। ये भी पाँच के का पैकेट है फ्रेंड्स। वन के का, हाफ़ के का भी मिल जाता है। तो ये अब हम यहाँ चॉकलेट premix से बनाऊँगी। मैं यहाँ 240 ml के कप से लूँगी, फोर कप टू के के लिए। तो इसके आइस केक कैसे बनाना है दो के के लिए? आ, मैंने पूरी मेरी रेसिपी है मेरे चैनल पे अपलोड, आप जाके ज़रूर देखिएगा। और मैं भी वैसे केक की क्लासेस लेती हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी रहती हूँ, तो इसीलिए मैं जब भी बनाती हूँ, जब वीडियो शूट करती हूँ कि सोचती हूँ कि आपके साथ शेयर करूँ। मैंने लिया यहाँ फोर कप premix chocolate का और इसे पानी डाल के अच्छे से मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स बैटर गाढ़ा या पतला नहीं रखना है, मीडियम होना चाहिए। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड्स बहुत ही स्पंजी और फ्लफी बनता है ये cake sponge premix का और ये पूरी तरीके से रेडीमेड होता है। इसमें आपको कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। करके चॉकलेट में कोई फ्लेवर नहीं जाता, ओनली वेनिला में जाता है। तो यहाँ मैं एक चम्मच जितना ऑयल डाल के अच्छे से मिक्स करी हूँ और देखिए एकदम क्रीमी टेक्सचर में हमारा बैटर बनके रेडी है। तो अब यहाँ मैं इसे टीन में डालूँगी, जैसे कि 12 inch ka tin. ये फ्रेंड्स अब हम यहाँ पूरा जो टीन में इस तरीके से डालेंगे। मैंने अच्छे तरीके से इसे ऑयल लगा लिया है और जो पूरा बैटर है वो इस तरीके से डाला है। आपके पास बटर पेपर नहीं है तो नॉर्मल पेपर भी यूज़ कर सकते हो। तो सारा बैटर जो है मैंने इस तरीके से डाल के इक्वल कर लिया है, क्योंकि डोम से आए ना। और वेनिला और चॉकलेट की दोनों sponge की रेसिपी मैंने दिखाई है फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी वो भी कमेंट सेक्शन में बताना। तो मैंने यहाँ पतीले में रख दिया है 45 मिनट्स के लिए बेक होने के लिए। और देखिए 45 मिनट्स के बाद हमने यहाँ दो दो kg के दो केक बना के रेडी किए हैं, क्योंकि मुझे इस ये cake sponge से एक आइस केक बनाना था और एक ग्लास केक बनाना था, जो ग्लास केक बोलते हैं, मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाके ज़रूर देखिएगा, जिसे जार ग्लास केक बोलते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही ईजी और आसान तरीके की रेसिपी है। आज की मेरी रेसिपी आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैंने वेनिला वाला cake sponge टू के का और चॉकलेट का कैसा बनाना है वो दिखाया है। Like and subscribe.